तो जैसा कि दोस्तो प्रिवेस पार्ट में हमने देखा कि प्रते कोशिका को अध्यन की सिविधा से तीन भागों में बाटा जाता है पहला है कोशिका जिली, दूसरा है कोशिका द्रव और तीसरा है केंद्रक तो प्रिवियस पार्ट में हमने कोशिका जिल्ली और कोशिका द्रव के बारे में डिटेल से पढ़ाता आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कोशिका द्रव के अंदर पाय जाने वाले उसके मुख घटक यानी की कोशिकांग के बारे में तो आईए समझते हैं कि कोशिकांग यानि कि सेल और्गिनल्स होते क्या हैं तो कोशिकांग के अंदर जीवद्रव में पाए जाने वाले सभी घटकों को हम सेल और्गिनल्स कहते हैं ये cell organelles जिल्ली बाद्धे होते हैं यानि की कोशिका जिल्ली दोरा घिरे होते हैं तो जितने भी cell organelles होते हैं उनकी सनरचना और कार एक दूसरे से भिन्न होते हैं तो कुछ जो cell organelles होते हैं वो cell के कामकाज को कुसलता पुर्वक संपन करने तथा कुछ ऐसे और्गिनेल्स होते हैं जो कि कोशिका का नियंतरण करते हैं और प्रजनन में भाग लेते हैं तो आएए देखते हैं कि कौन-कौन से सेल और इनके कार्य क्या है तो आए सबसे पहले हम बात कहते हैं अंतह प्रदवी जालिका जिसे इंगलिस में हम बोलते हैं इंडो-प्लाजमिक रेटिकुलम तो इंडो-प्लाजमिक रेटिकुलम को हम सार्ट में इयार भी कहते हैं तो जन्तु एवं पाधप कोशिकाओं के कोशिका द्रव में अत्यंत सुच्म साकित जिलिदार अनीमित नलिकाओं का घना जाल होता है इस जालिका को हम अंतह प्रदवी जालिका या फिर इंडो प्लाजमिक रेटिकुलम कहते हैं तो जैसा की फिगर में आप यहां देख रहे हैं यहां पर नलिकाओं का एक अनीमित जाल आपको दिख रहा होगा यही है इंडो प्लाजमिक रेटिकुलम तो यहां पर आप केंद्रक के चारो और अन्तह प्रदवी जालिका को देख सकते हैं तो यहां पर आपको लिखावा द होती हैं दो प्रकार की होती हैं तो यह लाइपो प्रोटीन की बनी होती हैं और कोसिकाओं में समाना अंतर नालिकाओं के रूप में फैली होती हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यह समाना अंतर नालिकाओं के रूप में फैली होती हैं और यह किसकी बनी होती हैं यह लीपिड और प्रोटीन से जब बनता है कोई चीज तो उसे हम बोलते हैं लाइपो प्रोटीन तो ये जो अंतर प्रद्यवी जालिका होती है दो प्रकार की होती है पहला है चिकनी अंतर प्रद्यवी जालिका और दूसरा है खुर्दूरी अंतर प्रद्यवी जालिका तो चिकनी अंतर प्रद्यवी जालिका को हम बोलते है स्मूथ इंडो प्रद्यवी जालिका को हम बोलते है रफ इंडो प्रद्यवी जालिका होती है तो इनकी जो सतह होती है वो चिकनी होती है इसलिए इनको बोलते है चिकनी अंतर प्रद्यवी जालिका जबकि जो खुर्दुरी अंतर प्रदवी जालिका होती है उसकी सतह पर छोटे छोटे कड़ पाय जाते हैं और वो कड़ किसके होते हैं राइबोसोम के होते हैं और इसी के कारण जो इसकी सतह होती है वो खुर्दुरी हो जाती है इसलिए इसको हम बोलते हैं खुर्दूरी अंतह प्रदवी जालिका तो याद रखेगा कि खुर्दूरी अंतह प्रदवी जालिका की सतह पर क्या पाय जाता है राइबोसोम पाय जाता है जिसकी कारण इनकी जो सतह होती है वो खुर्दूरी होती है जबकि चिकनी अंतह प्रद्यवी जालिका की सतह पर राइबोसोम नहीं पाया जाता इसलिए इनकी जो सतह होती है वो चिकनी होती है आई बात करते हैं अंतह प्रदिवी जालिका के कारियों की तो अंतह प्रदिवी जालिका जिली नुमा ने लिकाओं में तरल द्रवे भरा होता है इसलिए ये कोशी का द्रव में प्रदार्तो मुक्त प्रोटीन का संचार करती है अथात अंतह कोश की परिवहन तंतर का निर्म का संसलेशन में भाग लेता है कुछ वसा प्रोटीन के साथ मिलकर कोशी का जिली बनाने में सहता करते हैं जैसा कि मैंने प्रीवेस वीडियो में आपको बताया था कि जो कोशी का जिली होती है वह लीपीड और प्रोटीन की बनी होती है तो इस लीपीड और प्रोटीन के संसल तो इस प्रकार जिल्ली निर्मार की इस प्रक्रिया को हम जिल्ली जिवात्म जनन यानि की मेंब्रेन बायोजिनेसिस कहते हैं। दिवीजन होता है तो उस सेल डिवीजन के दोरान ये सेल प्लेट और केंद्रक जिल्ली बनाती है अगला कारे है केंद्रक से कोशिका द्रव में अनुवांसिक प्रदातों को ले जाने के लिए पत्थ प्रदान करती है तो केंद्रक के अंदर जो अनुवांसिक प्रदात है अ जो अनुवांसिक प्रदाथ DNA होता है आप इसको याद रखेगा ठीक है चलते हैं अगले कारी की ओर तो अगला कार है इसके कारण ही कोशिका की सत्ह चेत्र यानि की जो सरफेस एरिया है वो बढ़ जाती है और लास्ट और जो इंपोर्टेंट कार है वो है RER प्रोटीन संसले में सहता करती है तो यहां पर राइबोसोम की बात आई है तो आए नेक्स हम बात करते हैं राइबोसोम के बारे में बड़ा इंपोर्टेंट टॉपिक है राइबोसोम तो यदि हम बात करें राइबोसोम की तो राइबोसोम ऐसे कड़ है जो केवल इलेक्ट्रॉन सुछमद तो यह दो जगहों पर पाय जाते हैं या तो इंडो प्लाजमिक रेटीकुलम पर हो या फिर कोसी का द्रव में बिखरे हो तो ऐसे ribosome जो गुच्छों में मिलते हैं उन्हें हम बोलते हैं poly ribosome बड़ा important है जब ये गुच्छों में होते हैं तो उसे हम बोलते हैं poly ribosome या फिर polysome तो ये जो polysome होते हैं ये रचनाए protein और RNA sensation में भाग लेते हैं यदि बात करें हम ribosome के कार की तो इसका सबसे most important कार है protein का निर्माण करना तो आपके exam में objective question में पुचा जाता है कि कोसिका में protein का निर्माण कौन करता है तो याद रखिएगा protein का निर्माण करता है ribosome अहीans चलते हैं nest कोसिकां की ओर जो कि गाल जी उपकरन या फिर गाल जी काय तो सर पत्तम 1898 में जनतू कोसिका में गाल जी काय की कोज की गई थी और इसको खोजने वाले वेज्यानिक थे केमिलो गाल जी तो सर पत्तम केमिलो गाल जी ने 1898 में जन्तु कोशीका में गाल जी उपकरण की खोजकी थी तो साधारण सुच्छ दर्सी में देखने पर यह मूरी हुई छड़ के गुच्छो के समान प्रतीत होती है पादब कोशीका में यह कोशीका द्रब में मूरी हुई छड के समान रचना बना कर बिखरे रहते हैं और पादप कोशिका में इस मूरी हुई सन रचना को हम बोलते हैं डिक्टियो सोम तो फिगर में आप देख सकते हैं यह जो गाल जी उपकरण है ये मुडी हुई संरचना है और इसको हम बोलते हैं डिक्टियो सोम तो इलेक्ट्रोंस उचमें दर्सी द्वारा इने हम डीटेल से देख सकते हैं गाल जी उपकरण कुछ यू करियाटी कोसिका इस्तंधारी की लाल रुधिराडू यानि की आरबीसी जीवाडू एवं नीले हरे सेवालों यानि की प्रो करियाटी कोसिका में नहीं पाया जाते हैं तो इन सब में ये नहीं पाया जाते हैं किसमें नहीं पाया जाते हैं क्यों करियाटी कोसिका इस्तंधारियों के RBC में जीवाडूओं में निले हरे सेवाल यानि की प्रो करियाटी कोसिका में नहीं पाय जाते हैं अग्द्ट हम बात कहते हैं इनके कारेकी तो यदि बात करें हम इनके कारेकी तो यह हैं limo इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से संसलेशित प्रदातों का संचयन रुपांतर तथा पैक कर कोशिकाओं के बाहर और अंदर विभिन छित्रों में भेशती हैं। में भी मदद करता है। कुछ परस्तितियों में इन में सामान सक्कर से जटिल सक्कर का निर्माड होता है। तो यहां पर आपने देखा कि यह जो एर से संसलेशित प्रदात है उसका संचयन करती हैं। इसका मतलब यह हुआ कि यहां इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से जुड़ी होती है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने कुछ Sell Orginals के बारे में जाना। कुछ और भी most important Sell Orginals है है। उनको आने वाले वीडियो में हम discuss करेंगे। तो आजके वीडियो में बस इतना ही। आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएगा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और सेर करना मत भूलेगा और कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले पार्ट के साथ तब तक के लिए जय हिंद जय भारत